तो वो वहाँ पे आपका DevOps का नॉलेज आ जाएगा। तो समझो कि कॉलेज में या फिर एज अ फ्रेशर या फिर कहीं पे भी आप क्या प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो, उस चीज़ का प्रॉब्लम उस रोल में छुपा हुआ है।
Hello everyone, welcome to this podcast. ये पॉडकास्ट आपके लिए गेम चेंजिंग होने वाला है। अगर आप DevOps में जाना चाहते हैं, आपके डाउट है कि DevOps क्या है, उसके क्या स्किल सेट चाहिए, क्या पैकेज होना चाहिए, DevOps का क्या फ्यूचर है और DevOps का क्या रोड मैप होना चाहिए 2023 में, वो सारी चीज़ इसमें कवर की है। अगर आपने ये पर्टिकुलर पॉडकास्ट देख लिया तो आपको किसी भी पॉडकास्ट की ज़रूरत नहीं होगी। और अगर आपके अभी भी कुछ क्वेश्चंस हैं ऐसे जो रह गए हों इस पॉडकास्ट में, कमेंट सेक्शन में डाल देना, वो सारे क्वेश्चंस भी मैं नेक्स्ट पॉडकास्ट में कवर कर लूँगा। और एक रिक्वेस्ट है मेरी आपसे कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ, क्योंकि कहीं ना कहीं मैं इस चीज़ से रिलेट कर सकता हूँ कि जब अपने कॉलेज लाइफ में होते हैं या अर्ली करियर में होते हैं वो, तो उनको कितना डिफ़िकल्ट होता है एक पर्टिकुलर रोल चूज़ करने के लिए। तो मैं आपसे बस यही कहूँगा, जितना आप शेयर करोगे उतना ही आप हेल्प करोगे लोगों की। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। अगर आप शेयर करते हो तो एक और रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को लाइक करना, जो ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे और उनकी हेल्प हो सके। तो ये पॉडकास्ट उन लोगों की बहुत हेल्प करेगा जो DevOps के लिए सोच रहे हैं, उनके सारे डाउट्स क्लियर कर देगा। इस वीडियो में एम रखते हैं अपन ओनली थाउजेंड लाइक्स का। अगर ये वीडियो थाउजेंड लाइक्स से ज़्यादा इस पर मिल जाते हैं तो मुझे बहुत खुशी होगी, मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा। और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। सीधा चलते हैं वीडियो पे। वेलकम शुभम भाई, इस पॉडकास्ट में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे थे यार DevOps के अराउंड, और मैंने इंटरनेट पे सर्च करके देखा, आपसे बेस्ट पर्सन मुझे मिला नहीं। <laughs> जैसे कीवर्ड में डाल रहा हूँ यूट्यूब पे, मैंने सोचा बुलाया जाए आपके डाउट्स।
हम्म।
सबसे पहले लाइक सारी डीप डाइव करने से पहले आप अपना एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दे दीजिए हमारे व्यूअर्स को।
Thank you, thank you so much Paras भाई, आपने बुलाया मुझे चैनल पे और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आपके चैनल पे आके। आप इतना अच्छा काम कर रहे हो। और एक छोटा सा इंट्रोडक्शन मेरी तरफ से, मेरा नाम शुभम है, मैं as a back end engineer काम करता हूँ यूके के लिए। और बैक एंड इंजीनियर होने के साथ साथ मुझे development, DevOps, data engineering, infrastructure, ये सारे काम मिलते हैं क्योंकि एक स्टार्टअप में काम करता हूँ। इससे पहले भी मैं स्टार्टअप्स में ही काम करता आ रहा हूँ, 2018 से काम कर रहा हूँ, तो अराउंड पाँच साल का एक्सपीरियंस हो चुका है इसी IT डोमेन में। और इसी के साथ जो जो मैं सीखता हूँ अपने जॉब में वो मैं लोगों को सिखाता हूँ। तो एक चैनल है अपना TrainwithShubham नाम से, जहाँ पे मैं DevOps पढ़ाता हूँ, पाइथन पढ़ाता हूँ, क्लाउड इंफ्रास्ट्रक्चर ये सब पढ़ाता हूँ। तो एक छोटा सा इंट्रोडक्शन था, अच्छा ही लग रहा है मुझे आपके चैनल पे आके। और पहले भी हम लोग बात कर चुके हैं और बहुत ही अच्छा लग रहा है, आपकी वाइब भी मतलब शानदार है, अच्छा लग रहा है।
Thank you, thank you so much. बहुत कुछ जानने को मिला आपके बारे में। तो शुभम भाई, सबसे पहले मैं ये जानना चाहूँगा कि मेरा जो थीम है इस पॉडकास्ट का वो DevOps पे है।
हम्म।
क्योंकि DevOps में डीप डाइव करने से पहले मैंने देखा है लोगों को बहुत ज़्यादा डाउट्स रहते हैं कि यार DevOps एक्चुअली है क्या यार। मैं तो लोग इतने मेरे को मैसेजेस करते हैं, मैं तो परेशान हो गया यार, समझ में नहीं आ रहा।
हम्म।
DevOps कोई टूल है, कोई सर्टिफिकेशन है जिसको करने के बाद कंपनियों की लाइन लगने वाली है।
<laughs>
थोड़ा इसको एक्सप्लेन कर दो कि DevOps एक्चुअली है क्या।
बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। मतलब बहुत सारे लोग के मन में कंफ्यूजन होता है कि IT industry में कैसे घुसे। तो घुसता है तो आई उनको टेस्टिंग की जॉब्स मिलती है, डेवलपमेंट की मिलती है, क्यूए मैनेजर, और फिर उनको दिखता है DevOps इंजीनियर। फिर कहते हैं DevOps क्या चीज़ है, तो नाम सुनने में बड़ा इंटरेस्ट लग रहा है, क्या है ये DevOps। तो बेसिकली DevOps कोई टूल नहीं है, कोई सॉफ्टवेयर नहीं है जिसको आप डाउनलोड कर सकते हो, अपने सिस्टम में रन कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। तो क्या होता था पहले के टाइम में, डेवलपर्स कोड लिखते थे और उस कोड को डिप्लॉय करने के लिए ऑपरेशंस टीम थी, नेटवर्क इंजीनियर, प्लेटफॉर्म इंजीनियर और ये सारी पूरी ऑपरेशंस की टीम थी। फिर उन्होंने समझा कि ये जो डेवलपर कोड लिखता है, ऑपरेशन टीम डिप्लॉय करती है, इसमें ना थोड़ा गैप है। कभी डेवलपर प्रोडक्शन रेडी चीज़ें नहीं बना पाता है, स्केल नहीं कर पाता है, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने में गलती कर देता है, तो बहुत सारे गैप्स थे। कभी कभी कम्युनिकेशन नहीं हो पाता ऑपरेशन टीम के साथ। तो DevOps ये बेसिकली दो टर्म्स का मिक्सचर है, डेव डेवलपमेंट, ऑप्स मतलब ऑपरेशंस। तो ऐसा प्रोसेस, ऐसा मेथडोलॉजी, ऐसा कल्चर जिसमें कोलैबोरेशन और कम्युनिकेशन हो डेवलपमेंट टीम्स का और ऑपरेशन टीम्स का। अब इस चीज़ के लिए टूल्स है, अगर कोड चाहिए तो गिट गिटहब है, अगर वर्चुअलाइजेशन चाहिए तो डॉकर है, कुबरनेटीज है, इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए तो टेराफॉर्म है, और कॉन्फ़िगरेशन मैनेजमेंट चाहिए तो एंसिबल है, मॉनिटरिंग चाहिए ग्राफाना प्रो। तो बेसिकली ऐसे बहुत सारे टूल्स हैं जिसकी हेल्प से ये कोलैबोरेशन, कम्युनिकेशन पॉसिबल हो जाता है। तो इस चीज़ को कोलैबोरेटिवली या फिर कलेक्टिवली हम लोग बोल सकते हैं DevOps इंजीनियरिंग। तो ये एक छोटा सा explanation.
Thank you so much, इतना डिटेल्ड आंसर। मैंने मैं वीडियो देख रहा था, मेरे को लगा कि मैं किसी, जैसे कई फ्रेंड्स मेरे आते हैं कमेंट में या इंस्टाग्राम के मैसेज बॉक्स में, अब से मैं ये ज़रूर कर दूंगा कि ये पॉडकास्ट का लिंक मैं उसे दे दूँगा।
<laughs>
इतना डिस्क्राइब किया आपने ढंग से, incredible, मजा आ गया उसमें।
Thank you so much.
तो लाइक DevOps के बारे में आपने बताया तो ये सारी चीज़ें होती हैं, बट कई बार जैसे मान लो आप कॉलेज में होते हो तो जब आपके पास धीरे धीरे ऑप्शंस खुलते हैं, क्योंकि स्टार्ट में कॉलेज के स्टूडेंट बहुत ज़्यादा एक्सपोज नहीं होते इन चीज़ों को लेकर, तो कई लोगों के मन में, जैसे मान लो आप आज ये पॉडकास्ट देखते हैं, वो इस DevOps के बारे में जान गए, समझ गए, बट कई बार क्या होता है कि उनके माइंड में उनके फ्रेंड्स या कलीग्स मतलब रजिस्टर नहीं करने देते कि यार ये भी कोई रोल है।
नहीं। हम्म। हाँ।
और उनके में ऐसा रहता है कि यार जाऊं ना जाऊं, और बहुत लोग उसको कंफ्यूज करते हैं, डिस्ट्रैक्ट करते हैं, आई मीन टू से कि तो उस उस पर्टिकुलर फेज में लोगों का माइंडसेट कैसा होना चाहिए, क्या इसको अप्रोच करने के लिए या कैसे एक्सप्लोर करने के लिए, वो माइंडसेट के बारे में थोड़ा सा बता सकते हैं?
ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि कॉलेज में लोगों का माइंडसेट कैसा होता है, थोड़ा भटके रहता है और बड़ा इन्फ्लुएंस हो जाता है। जैसे मुझे किसी ने बोला था कि यार एंड्रॉयड ऐप बनाना सीख लो, पैसा ही पैसा है, वेब डेवलपमेंट सीख लो, पैसा ही पैसा है, और कोडिंग कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग सीख लो, अमेजोन गूगल में जॉब लग जाएगी आपकी जैसे। तो आ, ये है। फिर किसी ने बोल दिया DevOps सीख लो, फिर आप कहेंगे DevOps क्या है। तो इस चीज़ को कैसे ब्रेक करें या माइंडसेट कैसे चेंज करें? तो अगर मैं वापस जाता कॉलेज में और चीज़ों को सुधारता तो बेसिकली हर एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको एक प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो वेब डेवलपमेंट की, जहाँ पे आपको एक वेबसाइट बनानी है तो डेवलप करनी है, तो वो डेवलपमेंट उस चीज़ का सोल्यूशन हो गया। आपने पाइथन सीख ली, H T M L, JavaScript, ये सब सीख ली। अब उस चीज़ को आपको डिप्लॉय करना है, स्केल करना है, ज़्यादा से ज़्यादा यूजर्स तक पहुंचाना है, उसके लिए आपने क्लाउड सीखा, DevOps सीखा। तो आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग का एटीट्यूड रखना चाहिए। तो आपका गोल ये नहीं होना चाहिए कि मुझे DevOps सीखना है कॉलेज में या डेवलपमेंट सीखना है या सीखना है मुझे, कि ये मैं एक इंजीनियर हूँ और इंजीनियर का काम होता है जुगाड़ लगाना, प्रॉब्लम सॉल्व करना, चाहे जो हो जाए उस चीज़ में उतरना है और चीज़ को ठीक करना है।
ओके,
अब आपका प्रॉब्लम है कि मेरी वेबसाइट है जो दस लोग यूज़ कर रहे हैं, अब मुझे अपना खुद का स्टार्टअप बनाना है जहाँ पे दस हज़ार लोग यूज़ करेंगे उस वेबसाइट को, तो आपको स्केल करना आना चाहिए। ए डब्ल्यू एस सीखो, गूगल क्लाउड सीखो, अज्योर सीखो। अब उस चीज़ को आपको फटाफट सेटअप करना है, इंफ्रास्ट्रक्चर सीखो, जल्दी से डिप्लॉय करना है, जेंकिंस सीखो, तो वो वहाँ पे आपका DevOps का नॉलेज आ जाएगा। तो समझो कि कॉलेज में या फिर एज अ फ्रेशर या फिर कहीं पे भी आप क्या प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो, उस चीज़ का प्रॉब्लम उस रोल में छुपा हुआ है। अगर आप क्यूए इश्यूज टेस्टिंग सॉल्व करो तो टेस्टर का रोल है, डेवलपमेंट कर रहे हो तो डेवलपर का रोल है। तो आपको क्लियर होना चाहिए कि आप क्या प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो। उस चीज़ में अगर इंटरेस्ट आ गया तो वो कर। तो मैं तो यही कहूँगा कि इंटरेस्ट जगाना और प्रॉब्लम सॉल्व करना, ये दोनों एक कॉलेज स्टूडेंट में होना चाहिए।
एक्सेलेंट। आप तो मैं ये पॉडकास्ट तो देखो, मैं मेरे जितने स्टूडेंट्स के साथ इंटरेक्शन हुआ है ना DevOps से रिलेटेड, मैं ज़रूर कहूँगा कि लाइक जो ये पॉडकास्ट देख रहे हैं उनको लगता है कि उनको तो समझ में आ गया, बट वो सोच रहे हैं कि यार मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स है, कॉलेज ग्रुप है, वहाँ पे अगर आपने ये पॉडकास्ट शेयर कर दिया तो आपको नहीं पता आप कितने लोगों की हेल्प करने वाले हो। तो अपने फ्रेंड्स की मदद तो कर ही दो यार, इस पॉडकास्ट को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, ज़्यादा कुछ नहीं करने वाला आपको, बस शेयर का बटन, दैट्स इट.
<laughs>
और एक और क्वेश्चन था मेरा शुभम भाई इसी के अराउंड, लाइक जब अपन इस रोल को और एक्सप्लोर करते हैं तो जैसा कि आपने बताया ऑटोमेशन बहुत होता है इसमें, बहुत सारी you know C I C D है, जेनकिंस, सही सारी चीज आपने बताई।
हाँ।
तो आजकल जैसा कि आपको पता है चैट जीपीटी ने बहुत ही ज़्यादा तूफान मचा रखा है, तो लोगों के मन में यार डर एक और आता है जब ये चीज़ें सीख लेते हैं, समझ लेते हैं कि यार चैट जीपीटी आज तो मैं स्टार्ट कर दूँ, DevOps इंजीनियर बन जाऊँ, दो साल बाद मेरी जॉब ही नहीं आ जाए, ये डर है लोगों के मन में।
हाँ। हम्म।
तो इस पे आपका क्या कहना है?
नहीं, बहुत बहुत अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि हर जगह चैट जीपीटी है और जॉब्स, लोगों को डर है कि एआई आके जॉब्स लेके चला जाएगा।
हम्म।
अब समझते हैं कि चैट जीपीटी का काम क्या है, एआई का काम क्या है। सो, एक होता है ना ह्यूमन इंटेलिजेंस, एक होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस।
हम्म।
अब क्वेश्चन जब आता है कि क्या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ह्यूमन इंटेलिजेंस को रिप्लेस कर सकता है क्या, तो ये आपका पहला क्वेश्चन होना चाहिए जिसको आपको आंसर करना है।
हम्म।
अब जो काम DevOps इंजीनियर करता है ना, वो सिर्फ और सिर्फ कोड लिखने का या फिर स्क्रिप्ट्स लिखने का या फिर पाइपलाइन बनाने का नहीं होता है। मुझे एक डिसीजन लेना होता है कि क्या ये जो ऐप का वर्जन है मुझे यूज़र तक पहुंचाना है, क्या मुझे इसको रिलीज करना है। तो वो डिसीजन मेकिंग स्किल्स कभी भी मशीन के पास नहीं होनी चाहिए, पहली बात, क्योंकि मशीन ट्रेंड है। मशीन के पास वो इमोशंस, वो डिसीजन टेकिंग कैपेबिलिटीज़ अभी तक नहीं है, ठीक है।
हम्म। हाँ।
तो वो पहली चीज़ हो गई। और दूसरा ये जो चैट जीपीटी हो गया, बार्ड हो गया, ये सारे लोग जो एआई टूल्स हो गए, ये असिस्टेंट है। तो इनका काम ये नहीं है कि आपकी जॉब लेके चले जाए, इनका काम ये है कि आपकी जॉब में आपको कैसे एफिशिएंट बनाए। तो फॉर एग्जाम्पल, जैसे मैं एक C I C D pipeline लिख रहा हूँ, मैंने अपना दिमाग लगा के, ह्यूमन इंटेलिजेंस लगा के एक पाइपलाइन लिख दी, या फिर एक कोड लिख दिया, या फिर मैंने कुछ एक फाइल बना दी। अब मैं क्या कर सकता हूँ, किसी सीनियर को परेशान करने के बजाय मैं चैट जीपीटी को बोल सकता हूँ, hey I have written this code, can you tell some vulnerabilities in this, can you tell some improvements, can you please review this. तो ऐसे समझ लीजिए कि जब आपका ऑर्गेनाइजेशन होती है उसमें कोई इंटर्न आता है ना, आप इंटर्न से काम करा देते हो थोड़े बहुत कि यार ये देख लो, ये ये कर लो, और इंटर्न को भी एक्सपोजर मिल जाता है। तो आप चैट जीपीटी को एज अ पर्सनल इंटर्न समझिए कि चैट जीपीटी को आप ट्रेनिंग डेटा दे रहे हो और स्मार्ट बना रहे हो और उससे काम करा रहे हो। तो एज एन असिस्टेंट उसको लेके चलो। तो इससे पता क्या होगा, आपकी जो प्रोडक्टिविटी थी जो लेट्स से एक्स थी, वो चैट जीपीटी के साथ टू एक्स हो गई, टेन एक्स हो गई। तो फ्यूचर में एआई आपकी जॉब नहीं लेने वाला है।
हम्म।
जिस इंसान को एआई को यूज करना आता है वो आपकी जॉब लेगा।
तो आपको एआई समझना पड़ेगा कि एआई को यूज़ कैसे करते हैं, यूटिलाइज कैसे करते हैं और उसको अपने जॉब में ऐड करो।
अमेजिंग।
वो थोड़ी ना आपकी जगह आएगा और वो बटन पे क्लिक करेगा या फिर सीआईसीडी पाइपलाइन बनाएगा या आपके ऊपर के डिसीजन लेगा या आपके मीटिंग्स में ड्यू डिलिजेंस बोलते हैं ना, खुद की नॉलेज से कुछ बताना, वो नहीं कर पाएगा। उसके लिए आप हो, आपके असिस्टेंट के लिए वो एआई। तो एआई से कोई जॉब का खतरा नहीं, तो यही है, सीखो।
आपने जो हेल्पर वाला पॉइंट बोला ना, बहुत इंपॉर्टेंट है कि लोगों के माइंड में बहुत कंफ्यूजिंग है कि यार ये तो क्या कर रहे हैं, मतलब मेरी आप ले जा सकता है, बट एक एक्सप्लेनेशन है अराउंड द हेल्पिंग कि लाइक आप हेल्प लो उससे ज़्यादा से ज़्यादा।
करें।
लाइक चैट जीपीटी में भी देखा है लोग सिर्फ इनिशियल डेज में उन्होंने बहुत क्योस्क किया वहाँ पे, लाइक ये हो सकता है, वो फाइनली वो लोगों को पता चल गया ये तो हेल्प ही कर रहा है यार, हमारे सिर्फ अच्छे प्रॉम्प्ट लिखने आने चाहिए और वो हमारी करेगा।
एग्जैक्टली, हाँ एग्जैक्टली, वही है, प्रॉम्प्ट का खेल है कि जितना आप अच्छे से अपने इंटर्न को समझा पाओ कि भाई ये काम करना है, उतना अच्छे से करके देगा वो।
राइट राइट तो ऑटोमेटेड इंटर्न मिल गया हमें उसके थ्रू।
बिल्कुल फ्री पर्सनल।
राइट राइट तो लाइक एक चीज और डाउट रहता है कि लाइक अपन जैसे अपन कोई भी पर्टिकुलर रोल के लिए सोच रहे हैं इन कॉलेज लाइफ या आप एज अ फ्रेशर या as a like as a experience person मैं किसी पर्टिकुलर जॉब रोल में था, ठीक है, तो लोगों के माइंड में लाइक कुछ पैरामीटर्स होते हैं, like job role, job satisfaction, then future के बारे में अभी अपन ने डिस्कशन किया, और तीसरा या फोर्थ मान लो वो कि सैलरी एक्सपेक्टेशन, या एज कह सकते हो कि आप उनको कितना अमाउंट मेरे को लीस्ट में जा सकता हूँ, like as a fresher minimum हो सकता है, कितना मैक्सिमम आपके अकॉर्डिंग, लाइक आपने अभी तक लाइक हाईएस्ट कितना देखा होगा DevOps में कि यार इस बंदे ने तो फोड़ दिया यार, मजा आ गया पैकेज देखते।
हम्म कर हम्म हाँ। तो मैंने ना रिसेंटली वैसे मैं भी ढूंढने निकला था क्योंकि मैंने कहा कि यार चलो स्विच विच देखते हैं या देखते हैं पैसे वैसे कितना निकलता है, हाइक वाइक कितनी मिलती है। तो इंडिया में ना एक चीज़ है, कॉन्सेप्ट है PPP, purchasing power parity. मतलब आप अगर बेंगलोर में हो आपका पैकेज होगा एक्स, आप पुणे में हो आपका पैकेज होगा लेट्स से टू एक्स, या आप इंदौर में हो या फिर कहीं और हो, जयपुर में हो या लेट्स से भोपाल में हो या नोएडा में हो या कहीं पे भी हो, उस रीजन के एक्सपेंसेस के हिसाब से आपका पैकेज कम ज़्यादा होता रहता है। तो जब मैं बैंगलोर के पैकेजेस देख रहा था ना तो हालत ही ख़राब हो गई थी मेरी। मतलब साठ लाख का पैकेज, अस्सी लाख का package, product based company, phone पे, रेजर पे अपने DevOps इंजीनियर को मतलब भर भर के पैकेजेस दे रही है अस्सी अस्सी लाख के। फिर मैंने क्या किया, मैंने कहा यार ये इंडिया में इतना पैकेज दे रहा है, बाहर कितना होगा। फिर मैंने क्या किया, एंजल लिस्ट पे, वाईसी जॉब्स पे, वाई कॉम्बिनेटर जो स्टार्टअप्स होते हैं ना उनकी जॉब्स पे, work from home dot com पे, फ्लेक्स जॉब्स पे, ये सब जो रिमोट वर्किंग वेबसाइट है उसमें देखा पैकेज कितना है, वो कन्वर्ट करके मतलब एक करोड़ डेढ़ करोड़ उनके उसमें, क्योंकि उधर के हिसाब से एक्सपेंसेस ज़्यादा है, तो P P P purchasing power parity ज़्यादा है। तो मैं कहा यार करोड़ों में छाप रहे तो DevOps इंजीनियर्स, बट ये कैसे रहता है, एक्सपीरियंस रहते हैं। तो मैं ये नहीं कहूँगा कि अगर आप कॉलेज में हो और DevOps सीख गए हो आप करोड़ों छापोगे, नहीं ऐसा नहीं है। तो फ्रेशर्स के लिए ये स्टार्ट होता है अराउंड चार लाख से आठ लाख तक। थोड़ा आप और स्किल्स बढ़ा लो तो आठ से बारह, थोड़ा और एक्सपीरियंस ले लो, प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में स्विच मारो चौबीस लाख तक। तो ये मैं एक एवरेज बता रहा हूँ, बट ये कि मैंने ऐसे हाई एंड में भी देखे हुए हैं कि लेट्स से कोई एक बहुत बड़े स्टार्टअप में काम कर रहा है, क्रेड में काम कर रहा है, अमेजिंग पे, फ़ोन पे पे काम कर रहा है, खतरनाक पेमेंट मिल रही है। तो ये डिपेंड करता है और आपकी स्किल्स पे डिपेंड करता है कि आप कितनी वैल्यू ऐड कर सकते हो। फिर आपके नेगोशिएशन भी डिपेंड करता है, आप कितना ज़्यादा कंपनी के बजट से निकलवा सकते हो। तो DevOps का जो जॉब रोल है ना, बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन सेंट्रिक है, तो बहुत ही क्रिटिकल जॉब रहता है। तो जितना क्रिटिकल बिजनेस में आपका इन्वॉल्वमेंट है उतना खतरनाक आपका सैलरी पैकेज भी होता है। तो आपको निगोशिएट करना आना चाहिए, ये भी है। तो अच्छा है, it's good, really nice.
Package सुन के तो मैं पागल हो चुका हूँ, लाइक अभी सोच रहा
बाहर के पैकेजेस बहुत क्रेजी है।
हूँ DevOps में स्विच करना पड़ेगा बहुत ही जल्दी,
चलिए चलिए पारस भाई अभी फटाफट स्विच कर लेते हैं, मौका अच्छा है।
क्योंकि इतना पैकेज लाइक जब कॉलेज स्टूडेंट के लिए मोटिवेशन ही एक बहुत बड़ा मोटिवेशन हो सकता है, लाइक इतना ज़्यादा पैकेज। और सेम टाइम लाइक एज आप फ्रेशर का आपने बताया कि टोटली डिपेंड्स ऑन की लाइक स्किल सेट, आप जितने इंक्लूड करते जाओगे, एडॉप्ट करते जाओगे अपने स्किल सेट में, वो आपका पैकेज बढ़ता जाएगा, उसमें कोई ब्लॉकर नहीं है ऐसा कुछ भी।
हम्म। करेक्ट है। तो फ्रेशर्स के लिए जनरली कैसे रहता है, थोड़ा कम से स्टार्ट करते हैं क्योंकि आपके पास स्किल्स तब कम रहती है। तो इंडिया के हिसाब से चार लाख छः लाख ये तो स्टार्टिंग पैकेज रहता ही है। स्किल्स बढ़ाओ वो नंबर बढ़ता है। फिर इंडिया का कॉस्ट मैंने जैसे बताया ना कम है, तो अगर इंडिया में आपका तैंतीस लाख का पैकेज है तो वो यूएस में एक करोड़ के इक्विवेलेंट होता है। तो उस हिसाब से भी आपके पेमेंट बहुत डिफर करते हैं।
हम्म। और एक और डाउट, मैं यहाँ पे बस स्टूडेंट की तरफ से क्वेश्चन है, लाइक, बहुत डाउट रहता है लोगों को कि लाइक कुछ नॉन आईटी वाले भी क्या DevOps में आ सकते हैं, आपको लगता है?
हम्म। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो ये तो मैं बताता हूँ कि मिथ है कि आपको सी एस आई टी का सर्टिफिकेशन चाहिए या ये ये तो मैं पूरी मिथ है।
आपके पास दो इस सदी में अगर स्किल्स है, अगर आप प्रॉब्लम सॉल्विंग जानते हो, अगर आपको एक काम दिया गया है और आपको उस काम करने के लिए हैंड होल्डिंग नहीं करनी पड़ रही है, किसी को नहीं आपको मदद करानी पड़ रही है, तो आपको ना कहीं से भी वो लोग उठा लेंगे। तो मेरे इतने सारे स्टूडेंट्स थे जो लोग बीकॉम से थे, बीबीए कर, कर रहे थे और बीए के थे, कंप्लीटली नॉन आईटी से, सपोर्ट से थे, कोई टेस्टिंग से थे, वो भी DevOps में स्विच हो चुके हैं क्योंकि उन्होंने वो स्किल्स गेन कर ली थी। अब आप ही इतने बड़े एग्जाम्पल हो, तो वही वही मैं देख रहा हूँ कि डिग्री और ये सब इतना मैटर नहीं करता है आज के टाइम पे। तो आपके स्किल्स, आपका एक्सपीरियंस, आपके प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटीज़, अडेप्टेबिलिटी कि आप कितनी जल्दी लर्न कर रहे हो, रेजिलियंस कि छोड़ नहीं रहे हो चीज़ें, परसिवरेंस, ये सारी जो स्किल्स है ना आपके अंदर होनी चाहिए, ये क्वालिटीज़ होनी चाहिए। फिर नॉन आईटी क्या आईटी क्या, कोई भी कर सकता है।
राइट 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 बहुत ही अच्छा लाइक आपने समझाया इसके बारे में। बट लोगों के अंदर अभी भी डाउट है, बट आप ये चीज़ देखो, जैसा कि शुभम भाई ने बताया है कि आप अगर आप अभी भी जॉब रोल्स के लिए जाओगे, अप्लाई करके देखोगे, तब आपको पता चलेगा कि रियलिटी बहुत चेंज हो चुकी है। आप नौकरी डॉट कॉम पे जाओ, पहले जो वहाँ पे प्रीफर्ड या वो सारे सेक्शंस वहाँ पे लिखे हुए होते हैं, वहाँ पे जो टेक्निकल डिग्रीज थी वो आप देखोगे कि अभी चेंज होने लगी।
हम्म।
तो मैं आपको कहूँगा कि वीडियो जब आप ये ख़त्म करो उसके बाद जाके खुद ट्राई कर लेना, तो रियल एग्जाम्पल आपको वहाँ पे मिल जाएगा।
सही बात है।
और एक क्वेश्चन मेरा मोस्टली अराउंड ये है कि लाइक जैसे कि मैं भी कोविड में, कोविड जब स्टार्ट हुआ, मैं पहले बैंगलोर था, फिर सडनली मुझे मूव होना पड़ा घर पे।
हम्म।
अब क्या हुआ, बहुत लोग मूव हुए या फ्रेशर जो अपने फैमिली के साथ रहते हैं अभी, उनको ये रहता है कि यार मुझे बैंगलोर नहीं जाना यार, पुणे नहीं जाना, मुझे नोएडा नहीं जाना, मुझे गुड़गांव नहीं जाना।
हम्म। घर पे रहना।
रिमोट जॉब की अपॉर्चुनिटी DevOps में है क्या? इसके आप
रिमोट जॉब की हम्म, तो बहुत लोग के ना दिमाग में क्वेश्चन मतलब डाउट आता है कि DevOps का काम जैसे प्रोडक्शन का है, तो कभी आपको रात में किसी की मतलब इमरजेंसी आ गई, ऑफिस में रहना है, तो ये वर्क फ्रॉम होम मिलेगा क्या? अब फॉर एग्जांपल जैसे मैं काम कर रहा हूँ, मैं 2020 से रिमोटली काम कर रहा हूँ। अब हाँ,
वो आप फिर तो आपसे एग्जाम्पल ही नहीं कोई क्वेश्चन आप।
तो वही ना, हाँ, मैं खुद रिमोटली काम कर रहा हूँ। जैसे मैंने बताया यूके के लिए काम करता हूँ मैं, अब मैंने यूके नहीं देखा है, इंडिया में ही हूँ, बढ़िया पुणे में अपना काम करता रहता हूँ। तो जितना ज़्यादा आपका कम्युनिकेशन है अपने टीममेट्स के साथ, क्योंकि DevOps मैंने जैसे स्टार्टिंग में बताया था, collaboration and communication with teams. अब अगर आपको ऑफिस ना जाके भी कम्युनिकेट कर पा रहे हो, अपना प्रूव कर पा रहे हो कि आपके पास मस्त इंटरनेट है, आपके पास वो सारे टूल्स है, ऑटोमेशन है, कम्युनिकेशन टूल्स है जिसको आपको यूज़ करना आता है, आप फ्लेक्सिबल वर्किंग आवर्स में काम कर सकते हो। लेट्स से यूके की शिफ्ट में मैं हूँ, अभी यूके में हो रहा है अराउंड आठ बज रहे रात में, तो क्या मैं रात में आठ बजे लॉगिन करके उस प्रोडक्शन इशू को सॉल्व कर सकता हूँ क्या? अगर हाँ, तो उन्होंने दिया हुआ है मुझे वर्क फ्रॉम होम। तो आपको वर्क फ्रॉम होम की अपॉर्चुनिटीज़ ढूंढनी पड़ती है, खुद को प्रूव करना पड़ता है, एंड अगर उस ऑर्गेनाइजेशन में वर्क फ्रॉम होम का कल्चर है तो वो आपको ज़रूर मिल जाती है। इस चीज़ के लिए मैं बताऊंगा आपको कि कुछ वेबसाइट है, जैसे मैंने पहले ही बताया, Y C jobs, flex jobs, W F H, LinkedIn, Insta hire और बेसिकली ये सारे एंजल लिस्ट, इनमें ना फिल्टर्स रहते हैं रिमोट वाले, रिमोट ओके डॉट कॉम। तो ये सारे फिल्टर्स आपको यूज़ करने और बहुत सारे जॉब्स रहते हैं। मतलब आपको बस आ, वो इंटरव्यू क्लियर करना आना चाहिए, खुद को प्रूफ करना आना चाहिए। तो DevOps के बहुत जॉब्स रहते हैं रिमोटली, तो ये तो मैंने देखे हुए हैं।
ओके, थैंक यू शुभम भाई। एक और रिक्वेस्ट है आपसे, आपने जितनी भी सारी वेबसाइट्स के नाम बताएं वो अगर वेबसाइट आप मुझे दे देंगे तो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँ, वो ट्राई करना है जाके, वो जाके ट्राई कर सकते हो, वहाँ से देख के बता सकते हो क्या रहा रिजल्ट।
बिल्कुल बिल्कुल।
और एक क्वेश्चन मेरा है, लाइक जैसे मान लो आप ये सारी चीज़ें आपको पता चल गई, अब ऐसे होता है ये होता है, अब हमें एक रोड मैप चाहिए, लाइक ट्वेंटी ट्वेंटी में एक रोड मैप चाहिए कि हमें क्या क्या स्किल सेट, एक तो आप बताओ कि लाइक मिनिमम क्या होता है, लाइक एज अ फ्रेशर के लिए मिनिमम स्किल सेट क्या चाहिए जो वो स्टार्ट कर सकता है अभी, एंड देन लेटर ऑन वो एड ऑन करता रहेगा, लाइक जो भी उसको स्किल सेट चाहिए।
हम्म, हाँ,
और कुछ सर्टिफिकेशन के अराउंड, लाइक कोई सर्टिफिकेशन जरूरी है या उसको एड ऑन करती है उसके रिज्यूमे में अगर वो डालता है, उसके बारे में थोड़ा सा आप डिस्क्राइब कर पाओ तो बहुत अच्छा रहेगा।
नहीं बहुत अच्छा है कि रोड मैप तो ज़रूरी है ही, कहीं पे जा रहे हैं, डेस्टिनेशन पे पहुंचना है, रास्ता तो पता होना चाहिए। तो इसको ना मैं वैसे नहीं आंसर करूंगा जैसे मैं हर वीडियो में करता हूँ कि लिनक्स सीखो, गिटहब सीखो, ये ऐसे नहीं करूँगा। प्रॉब्लम समझिए क्या है। अब DevOps इंजीनियर को प्रोडक्शन का एप्लीकेशन डिप्लॉय करना है, 90% ऑफ द एप्लीकेशंस इंटरनेट पे जो है ना लिनक्स पे चल रही है।
हम्म।
तो एक DevOps इंजीनियर का मतलब 90% प्रोबेबिलिटी रहती है कि उसको लिनक्स पे एक एप्लीकेशन को चलाना पड़ेगा, तो उसको लिनक्स तो ए टू जेड आनी चाहिए। तो पहला स्टेपिंग स्टोन लिनक्स, कि लिनक्स सीखो भैया। दूसरा कि DevOps का काम क्या है, डेवलपमेंट टीम्स के साथ कोलैबोरेट करना ना। डेवलपमेंट टीम्स क्या करती है, कोड लिखती है, कोड लिख के कहाँ डालती है, गिट गिटहब पे डालती है।
राइट।
तो DevOps इंजीनियर को गिट गिटहब तो आना ही चाहिए, क्योंकि वहीं से तो डेवलपमेंट टीम के साथ वो कम्युनिकेट करेगा, कोलैबोरेट करेगा। तो सेकंड स्टोन, आपका second stepping stone Git GitHub सीखो, गिट लैब सीखो। अब उसमें भी बहुत सारी चीज़ें हैं कि एडवांस टॉपिक सीखे या ना सीखे। तो DevOps को कैसे थोड़ा सा सीनियर मानते हैं, क्योंकि डेवलपर अपना कोड उनको दे रहे हैं, तो काइंड ऑफ आपको डेवलपर से ज़्यादा गिट गिटहब तो आनी चाहिए, तो थोड़ा एडवांस सीख लो।
फिर आता है आपका कि जो आप एप्लीकेशन डेवलपर बना के देता है, वो डेवलपर चलो बहुत अच्छा काम कर रहा है, मैकबुक पे बना रहा है, कोई विंडोज़ पे बना रहा है, कोई लिनक्स पे बना रहा है, अपने अलग अलग ऑपरेटिंग सिस्टम में बना रहा है। हमें डिप्लॉय तो एक ही ऑपरेटिंग सिस्टम में करना है, वो नहीं तो वो हो जाएगा कि it is running on my machine, it is not running on client machine. तो इस चीज़ को सॉल्व करने के अपने को वर्चुअलाइजेशन चाहिए, कंटेनर चाहिए, डॉकर सीखना पड़ेगा। अब डॉकर सीख ही लिया है तो इसको एक प्रोडक्शन एनवायरनमेंट में डिप्लॉय करेंगे तो कुबरनेटीज सीखना पड़ेगा, तो जो जिस पे आप काम कर रहे हो, तो मतलब अच्छा लगता है ये सब चीज़ें। तो ये कुछ रोड मैप मैं बता रहा हूँ कि लिनक्स सीखा, गिट गिटहब सीखा, डॉकर सीखा, कुबरनेटीज सीखा। अब DevOps इंजीनियर का काम क्या है? डेवलपर ने कोड कमिट किया, उसका बिल्ड बन जाए, उसको पैकेजिंग हो जाए, टेस्टिंग हो जाए, डिप्लॉयमेंट हो जाए, कंटिन्यूस इंटीग्रेशन हो जाए, कंटिन्यूस डिप्लॉयमेंट हो जाए। ये काम करता है Jenkins, Circle C I, Argo C D या ये सारे जो डिप्लॉयमेंट्स टूल्स है वो सीख लो, जिससे आपका ऑटोमेशन हो जाए।
हाँ।
तो नेक्स्ट स्टेपिंग स्टोन आपका जेंकिंस सीख लिया, Circle C I, C I C D pipeline सीख ली। अब ये सब आप चलाओगे कहाँ? अपने लैपटॉप में तो चलाओगे नहीं, या पड़ोसी के लैपटॉप में नहीं चलाओगे, आप चलाओगे क्लाउड पे, क्योंकि पूरा का पूरा आपका कंपनी क्लाउड पे चल रहा है। तो आपको A W S, Azure, G C P इसकी भी नॉलेज होनी चाहिए।
हम्म।
अब ये क्लाउड सर्विसेज पे आप क्या करते हो? सर्विसेज रन करते हो, रिसोर्सेज बनाते हो, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोविजन करते हो। ये आप मैन्युअली करोगे आपसे एरर हो सकते हैं। आप इसको ऑटोमेट कर लो, कोड के थ्रू लिखो, तो उसके लिए होता है infrastructure as code. Terraform सीख लिया, क्लाउड फॉर्मेशन सीख लिया। तो ये सारे स्टेपिंग स्टोन होने चाहिए कि मैंने बेसिकली एक मशीन पे चलाना है, वो मशीन किस पे? लिनक्स पे चल रही है। अच्छा, कोड कहाँ से आएगा? गिटहब से आएगा। कोड क्या होगा? वो वर्चुअलाइज होगा, कंटेनर बनेगा, प्रोडक्शन में जाएगा, कुबरनेटीज यूज होगा, C I C D pipeline होगी, A W S cloud use होगा, टेराफॉर्म यूज होगा। और लास्ट में ये पूरा एप्लीकेशन आपका बन गया, इसको मुझे मॉनिटर करना पड़ेगा, उसके लिए प्रोमीथियस यूज़ कर लिया, ग्राफाना यूज़ कर लिया, डेटा डॉग यूज़ कर लिया। तो बेसिकली एक पूरा रोड मैप बन गया है कि बेसिक स्टार्टिंग से एंड तक आपके एप्लीकेशन के लिए क्या-क्या लाइफ साइकिल रहेंगी, क्या-क्या टूल्स रहेंगे और DevOps इंजीनियर को क्यों वो चीज़ आनी चाहिए। तो ये एक छोटा सा रोड मैप मैंने दे दिया कि ये जिसने सीख लिया आपकी स्किल्स बढ़ गई है।
बहुत ही अमेजिंग। एक और क्वेश्चन मैं इसमें ऐड ऐड ऑन करना चाहूँगा, लाइक क्या इसमें सर्टिफिकेशन का रोल होता है बहुत ज़्यादा, लाइक या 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 तो मैं सिर्फ स्किल सेट के साथ जाऊँ, लाइक मैं स्किल सीख लूँ दैट्स इट, या मुझे स्किल सेट के साथ मुझे सर्टिफिकेशन भी करना चाहिए, क्योंकि मैं एज अ फ्रेशर हूँ तो फ्रेशर में मुझे सर्टिफिकेशन अगर रिज्यूम में मैं ऐड करता हूँ तो क्या उसको ज़्यादा वैल्यू मिलती है एज अ DevOps इंजीनियर?
हम्म। नहीं, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि क्या होता है सर्टिफिकेशंस भी ना कुछ लेवल्स के होते हैं। जैसे ए डब्ल्यू सॉल्यूशंस आर्किटेक्ट, अब सॉल्यूशंस आर्किटेक्ट हो आप, मतलब सीनियर।
हाँ। हाँ।
अब एक फ्रेशर अगर सीनियर बन गया तो क्या डिफरेंस रहेगा उसका? तो सॉल्यूशंस आर्किटेक्ट जो ए डब्ल्यू एस का एग्जाम है वो फ्रेशर की किसी काम का नहीं है, क्योंकि जो तीन से सात ईयर्स का एक्सपीरियंस होता है ना, वो है ही नहीं आपके पास।
हम्म।
आपने बहुत सारे सर्टिफिकेशंस कर लिए एंड उस सर्टिफिकेशंस को आप अपने रेज्यूमे में दिखा रहे हो, बट आपके पास उतना रेलिवेंट एक्सपीरियंस नहीं है, उतना रेलिवेंट स्किल सेट नहीं है। तो मैं तो ये कहूँगा अगर आपके पास सर्टिफिकेशन नहीं भी है ना तो भी चलेगा, स्किल्स ज़रूरी है।
हाँ।
ओके, बट सर्टिफिकेशंस क्यों करते हैं लोग?
हाँ।
एक आपके पास स्किल्स है, उस चीज़ की वैलिडिटी प्रूफ हो जाती है कि आपने एक रेप्यूटेड ऑर्गेनाइजेशन का एक सर्टिफिकेशन क्लियर किया है।
हम्म।
जैसे कुबरनेटीज का सी के ए होता है, सर्टिफाइड हो आप कुबरनेटीज एडमिनिस्ट्रेशन में, तो आपको स्किल्स तो आती है, आपने उस चीज़ का सर्टिफिकेशन ले लिया, वैलिडिटी दे दी।
हम्म।
कुछ लोग होते हैं जिनके पास गैप होता है कि एक साल क्या कर रहे थे, तो वो दिखा सकते हैं एक साल मैं प्रोजेक्ट्स बना रहा था और सर्टिफिकेशंस कर रहा था, तो वहाँ पे ना गैप फिल करने के लिए भी सर्टिफिकेशन यूज़ कर सकते हो। कुछ लोग होते हैं कि पांच लोग हैं इंटरव्यू के लिए और उसमें से चार लोग ऐसे हैं जिसके पास सर्टिफिकेशन है, तीन लोग ऐसे हैं जिसके पास सर्टिफिकेशन भी है, स्किल्स भी है, और एक ऐसा है जिसके पास एक्सपीरियंस है, सर्टिफिकेशन है, स्किल भी है।
ओके।
तो ये एक जो है ना उसको निकाल लिया जाता है और उसको जॉब मिलती है, क्योंकि उसके पास ज़्यादा चीज़ें हैं ऑफर करने के लिए। तो स्किल्स प्राइमरी रखो, एक्सपीरियंस प्राइमरी रखो, सर्टिफिकेशंस विल ऑल्सो हेल्प।
हाँ।
तो इस तरह से आप सर्टिफिकेशन यूज़ कर सकते हो, नहीं भी है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, स्किल्स होनी चाहिए मिनिमम।
मेरा क्वेश्चन इसलिए था कि लाइक क्योंकि एज अ फ्रेशर हमारे पास इतना पैसा तो होता नहीं देखिए, है ना, और सर्टिफिकेशन बहुत महंगे आते हैं।
बहुत महंगे आते हैं, हाँ करेक्ट,
अब आपको कंफ्यूज कर दिया जाता है कि भाई स्कूल के आस लाइक सॉरी कॉलेज में आपके फ्रेंड्स बोलते हैं भाई सर्टिफिकेशन कर ले नहीं तो नहीं होगा।
करेक्ट है,
आसपास लोगों को देख रहे हैं वो तो सर्टिफिकेशन कर रहे हैं, तो स्किल सेट हो चाहे ना हो सर्टिफिकेशन कर लो, एक मिथ सा क्रिएट कर दिया जाता है।
हाँ।
तो ये उनका थोड़ा क्लियर हो जाएगा लाइक कि आपके पास पैसा नहीं है आप बट फिगर आउट कर लो कैसे पैसा ले आऊँ और फटाफट से सर्टिफिकेशन कर लूँ, मेरा काम हो जाएगा।
हम्म। हाँ।
वो थोड़ा डाउट यहाँ पे क्लियर हो जाएगा आप लोगों का।
बढ़िया।
और बहुत अच्छा सेशन रहा, लाइक मुझे तो बहुत ही मज़ा आ रहा है। लाइक आप और एड ऑन करना चाहोगे लाइक इस पूरे कन्वर्जेशन में कुछ हमारे लाइक स्टूडेंट जो इसको देख रहे हैं अभी उनको मोटिवेशन मिले, लाइक कैसे स्टार्ट करें, आप प्लीज़ थोड़ा बहुत अगर ऐड करना।
जैसे अभी सर्टिफिकेशन की बात हो रही थी तो उसमें ही छोटा सा पॉइंट मैं बता देता हूँ कि अगर आपके पास पैसे नहीं है तो आप ए डब्ल्यू एस के एम्प्लॉयज़ से या फिर आ, वैसे वो देंगे नहीं आपको सर्टिफिकेशंस, बट उनसे पता चल जाएगा कि नेक्स्ट ए डब्ल्यू एस का इवेंट कौन सा होने वाला है, या ए डब्ल्यू एस में कैसे फ्री क्रेडिट्स मिलते हैं, या कैसे सर्टिफिकेशन के कूपन कोड्स मिलते हैं। तो जैसे आप अपनी नेटवर्किंग बढ़ाओगे ना, आपको बहुत सारे लोगों का एक्सेस मिल जाता है जिनसे आप पूछ सकते हो कि यार मेरे पास पैसा नहीं है, या फिर मेरे पास ये ये स्किल्स है, मुझे बढ़ानी है, मुझे ये करनी है, तो उनके एक्सपीरियंसेस से वो आपकी हेल्प कर देंगे। कोई आपको डायरेक्टली शायद मॉनेटरी हेल्प ना करे, बट जैसे मेरा था, मुझे सर्टिफिकेशन के लिए नहीं मिल रहा था कुछ, तो मैंने क्या किया, मैंने ए डब्ल्यू एस के कुछ रिव्यूज़ होते हैं, कस्टमर काउंसिल के, स्टार्टअप्स के रिव्यूज़ होते हैं, मैंने रिव्यू दे दिया, मुझे फिफ्टी परसेंट का कूपन मिल गया। तो मेरी फीस जो छः हज़ार रुपये या फिर दस हज़ार रुपये लगनी थी वो पाँच हज़ार हो गई। तो इस तरह से मैंने बचा लिया। तो लेट्स से मैंने किसी टेराफॉर्म के या हाशी कॉर्प के किसी एम्प्लॉय से कोई रेफरल कूपन मांग लिया, अब मेजोरली वो रिस्पॉन्स नहीं देते क्योंकि उनके पास भी नहीं होता, बट लेट्स से उस मंथ में कुछ ऑफर चल रहा हो या वो, तो वो बता देता आपको। तो मेरा पॉइंट क्या है कि आप नेटवर्किंग करो, ठीक है।
हम्म।
अगर आपके पास रिसोर्सेज नहीं है तो खुद के माइंड को ऐसे मत, अपने ऊपर कब्जा मत लेने दो कि मैं नहीं कर सकता, मैं कहीं पीछे रह गया। अब दूसरों से हेल्प लो, उनके नेटवर्क का पार्ट बनो, उनको लिंक्डइन पे कनेक्ट करो, ईमेल करो और कोशिश करो कि उनसे क्या सीख पाओ आप। तो ये तो रहा सर्टिफिकेशन का। दूसरा है कि बहुत लोग होते हैं ना, वो मोटिवेटेड नहीं रहता है कि DevOps सीखना है सीखना है, लिनक्स सीख लिया, गिट गिटहब सीख लिया, डॉकर फाइल लिखने को आ गई, पसीने आ गए कि यार ये क्या हो रहा है। गिव अप मत करो। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा पता है, एरर आ जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, आपका कंप्यूटर फूक जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, आप सब भूल जाओगे, बट आपके पास नया दिन होगा फिर से स्टार्ट करने के लिए। आपके बैंक में, दिन के बैंक में उतने 24 घंटे फिर से भर दिए जाएंगे वापस रीस्टार्ट करने में। और जितनी बार आप स्टार्ट करोगे, आप नेक्स्ट टाइम वो मिस्टेक नहीं करोगे जो आपने पहले की थी। तो हमेशा एक फ्रेश माइंड से स्टार्ट करो अगर आपको लगे कि स्टक हो, और कम्युनिटी बेस्ड लर्निंग करो। आप अपना एक दिमाग यूज करोगे, अपने जैसे दस लोग और ले आओ, दस दिमाग के साथ पढ़ाई करो। जब आप कम्युनिटी बेस्ड करोगे तो DevOps का जो पहला काम रहता है ना, कोलैबोरेशन, कम्युनिकेशन, उधर ही सॉल्व हो जाता है। क्योंकि आपका इश्यू आया, किसी और DevOps एस्पिरेंट ने उसको ट्रबल शूट करके फिक्स कर दिया, किसी और का आया, आपने उसको फिक्स कर दिया, और ये स्टोरी आपके पास हो जाती है इंटरव्यू में बताने के लिए।
तो जितनी यूनिक स्टोरी आपकी इंटरव्यू में रहेगी, जितने यूनिक आपके स्किल्स रहेंगे, उतनी जल्दी आपको जॉब मिलेगी। तो कभी भी ये मत सोचना कि मुझे जॉब नहीं मिल सकती क्योंकि मैं नॉन आईटी से हूँ या मुझे कुछ नहीं आता, मेरी कम्युनिकेशन वीक है। बस उस चीज़ पे ना काम करते रहो, थको मत, झुको मत, मेहनत करो और काम करते रहो, इतना ही मैं बोलूँगा।
थैंक यू सो मच भाई इतना एक्सप्लेन करने के लिए। मैं तो बस एक आपको थैंक यू कहना चाहूँगा जितने भी व्यूवर्स देख रहे हैं उनकी तरफ से, और जितने स्टूडेंट और भी देखेंगे इसको या शेयर कर रहे हैं अपने फ्रेंड्स के साथ, उन सबके भी आप में थैंक यू बोलना चाहूँगा, क्योंकि इतना अच्छा एक्सप्लेन किया ना आपने। लास्ट में जो मोटिवेशन दिया वो ट्वेंटी फोर आवर्स वाला जो आपने बताया कि वो पूरे आवर्स आपके वापस फिलअप हो जाएंगे नेक्स्ट डे, और हिट एंड ट्राई करते रहो कम। और इनका सबसे अच्छा पॉइंट मुझे लगा जहाँ पे इन्होंने नेटवर्किंग की बात करी है। मैं बहुत ज़्यादा लोगों पे देखता हूँ कि नेटवर्किंग करते हैं, लिंक्डइन अकाउंट पता ही नहीं, बनाए नहीं, तो वो बनाओ क्योंकि वहाँ पे आपको बहुत हेल्प मिलेगी।
हम्म।
वहाँ पे सारे प्रोफेशनल वहीं पे है, इंस्टाग्राम पे नहीं है आंसर करेंगे आपको, आपको लिंक्डइन पे ही इनके आंसर्स मिलेंगे। तो लिंक्डइन पे अकाउंट बनाओ। और आप चाहते हो कि यार शुभम भाई की और भी बातें सुनें, इनसे और भी बहुत कुछ सीखें, तो इनका चैनल भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ जाओ, इनसे और भी सीखो, बहुत कुछ सीखने का है। मैं तो सीखता ही उनकी वीडियोस देख के, आप भी जाके सीखो, बहुत मज़ा आएगा इनके वीडियोस से। मैं बहुत सारी चीज़ें जो मुझे DevOps में आता नहीं है, मैं फटाफट जाके रेफ़र कर लेता हूँ कि यार किसी को अगर आंसर भी करना है, मुझे नहीं पता, तो इनकी वीडियोस को मैं रेफ़र करके देखता हूँ। तो आप भी जाओ, बहुत हेल्प होगी आपकी। और बहुत मज़ा आया शुभम भाई आपसे बात करके। Thank you.
मुझे भी बहुत अच्छा लगा कि आपने इनवाइट किया चैनल पे, और अच्छा लगता है कि जब कोई लोग अच्छे काम कर रहे हैं, अपने जॉब से भी टाइम निकाल रहे हैं, फैमिली से टाइम निकाल रहे हैं और अपनी नॉलेज को शेयर कर रहे हैं, और उसके लिए आपने अपने चैनल पे इनवाइट किया तो मुझे भी बहुत अच्छा लगा पार्ट बन के। तो ऐसे ही आप भी ग्रो करते रहिए और अपने व्यूअर्स को, स्टूडेंट्स को एजुकेट करते रहिए।